साथियों, तेज विकास के लिए हमारी डबल इंजिन के सरकार, इंफ्रस्ट्रेक्टर, इन्वेस्टमेंट और मेंडिफेचरिंग तीनों पर एक साथ काम कर रही हैं। इस साल के बजेट में साड़े साथ लाग करोड रुपिये के अभूत पुर्व, केपिटल एक्स्पेंडिचर का एलोकेशन इसी दिशा में उठाया गया कदम है। मेनिफेक्टरिंग को बढ़ावा देने के लिए हमने पियलाई स्किम्स गोशित की हैं जिनका लाप आपको यहाँ यूपी में भी मिलेगा। यूपी में बन रहा डिपेंस कोरिडोर भी आपके लिए बहतरीन संभावना ये लेकर आ रहा है। भारत में आज डिफेंस मैनिफेक्टरिंग पर जितना जोर दिया जा रहा है उतना पहले कभी नहीं दिया गया। आत्म निर्भर भारत अभ्यान के तहट हमने बड़ी हिम्मत के साथ फैसला किया हैं। हमने तीन सो चीजे ऐसी आइडेंटिफाय की हैं और हमने निर्णे किया है कि ये तीन सो चीजे अब विदेश से नहीं आएगी। यहने मिल्ट्री एक्विपेंट से जुड़ी हुई ये तीन सो चीजे हैं। मतलब डिफेंस के शेत्र में जो मैनिफेक्टरिंग में आना चाहते हैं। उनके लिए इन तीन सो प्रोडुक के लिए तो मार्केट एश्वर्ड मार्केट अवेलेबल है। इसका भी आपको बहुत ज़्यादा लाब मिलेगा।